दोस्तों आशकल जितने भी Android से टाय रहे हैं सभी में जनरली एक कॉमन चीज होता है जब आप recording का स्टार्ट करेंगे तो दोनों साइड इन्फॉर्मेशन ने जाता है कि आपका वाइस कॉल रिकॉर्ड हो रहा है तो इसमें एक प्लेयर स्टोर पे मैं ऐसा एप बताऊंगा जिससे प्रॉब्लम नहीं हो पाएगी उस एप का नाम है TTSL-EWX जैसा कि आपको स्क्रीन पे देख रहे हैं इसम्प्ली आपको प्लेयर स्टोर से इससे इस्टॉल करना है इस्टॉल करने के बाद ओपन करें आप इससे ओपन करने के बाद आप इससे एगजिट कर जाएं फिर इसके बाद आप अपने मोबाइल के सेटिंग में जाने के बाद आप सिम्प्ली सर्च करें जैसा कि मैं टेक्स्ट टाइप करने के बाद आपको एक option दिखेगा जो की screen पे आपको दिखेगा text to a speech output आपको text to a speech output में जाना है इसमें जाने के बाद आपको setting का blue दिख रहा है बटन उसके बगल में जो arrow का mark है उस पे click करें उस पे click करने के बाद आपको दो option दिखने लगेंगे app install करने के बाद तो पहला option आपको जैसा कि दिख रहा है speech service by google है दुसरा आपका ttslex है इसको ok कर देना है ok करने के बाद आप app से exit हो जाए फिर इसके बाद आपको अपने mobile के जो डाइलर होता है डाइलर में app info पे जाना है app info पे जाने के बाद storage phone में जाना है वहाँ जाने के बाद आपको सारा कैसे clear कर देना है फिर recording आपका इस्टार्ट होजाए है